जो एक ज्ञायक भाव निर्मल नित्य निज परमार्थ है, जिसके दर्श वा जानने का नाम darshan ज्ञान है। हो नमन उन मात को जिसमें चरण ही ध्यान है, निज aatma को जान कर पहचान कर जम कर अभी जो बन गए parmatma, पर्याय में भी वे सभी वे साध हैं, आराध्य हैं, आराधना के सार हैं।
जिसमें चरण ही निज aatma को जान कर पहचान कर जम जो बन
हो नमन उन जिन देव को जो भव जलधि के पार।
चलिए आगम उद्धरण जो आए हैं उनको एक बार पढ़ लेते हैं। पेज नंबर दो सौ सात।
विशेषात्मा तदर्थो विषयः वत्थुपमाण।
वत्थुपमाण विषयं नय विषयं हवै वत्थु एकंसं तं तं निखेवे हवै नित्यं द्रव्यं द्रव परिणामः गौणं किच्चा दव्वं पियजोहु गिन्नई लोए थिय भणियो विरियो पज्जयथिनौ। पर्यायं मुख्यतया अनुभावयति इति पर्यायार्थिकः। तत्रांशिन्यपि निःशेष गुणता गतौ। चलो, जैसे करी लोद हरड़े की पुट बिनु
मजीठ रंग नीर में भीग्यो रहे चिरकाल, सर्वथा न होई लाल।
मजीठ रंग नीर में।
भेद नहीं अंतर सफेदी रहे चिर में।
चलिए विषय भी आगे बढ़ाते हैं।
गुण।
कल से हम ये नहीं पढ़ेंगे, मतलब प्रश्नोत्तरों के जो आगम उद्धरण है वहाँ से कल से पढ़ते हैं, ताकि पुराना विषय अपना अब जितना आपको समझना था आपने समझ लिया है। कुछ दो चार मुद्दे हैं जो आपको पुराने विषय में समझने हैं। देखो, सबसे पहला मुद्दा तो है द्रव्यार्थिक नय किसे कहते हैं, पर्यायार्थिक नय किसे कहते हैं। बोलो भैया, द्रव्यार्थिक नय किसे कहते हैं? हाँ, पर्यायार्थिक नय किसे कहते हैं? सीधी सी बात है। अब दूसरा मुद्दा है कि आगम में द्रव्यार्थिक नय का क्या अर्थ है और साधारणतया द्रव्यार्थिक नय का क्या अर्थ है, इन दोनों के बीच का अंतर आपको पकड़ में आना चाहिए। बोलो भाई, क्या अंतर है दोनों में? बताइए अंकित जी। आगम में जो द्रव्यार्थिक नय का स्वरूप बताया जाता है और हम साधारणतया जो द्रव्यार्थिक नय का अर्थ समझते हैं, दोनों में क्या अंतर है?
हम देखते हैं कि यहाँ पर द्रव्य द्रव्य कहा जा रहा है, द्रव्य की बात करी जा रही है, द्रव्य।
शुद्धाशुद्ध पर्यायों को गौण करके जब हम मात्र द्रव्य को देखते हैं तो वो द्रव्यार्थिक नय का विषय बनता है नए चक्रों के आधार पर। लेकिन आगम में जो द्रव्यार्थिक नय ग्रहण किया जाता है उसमें शुद्धाशुद्ध पर्यायों को मिलाकर के द्रव्यार्थिक नय का विषय बनाया जाता है। अरे हाँ जी कि ना जी? पीछे प्रकरण में आया था कि नहीं आया था? बताओ पेज नंबर क्या है? आगम के द्रव्यार्थिक नय के विषय में पेज नंबर देखिए दो सौ दस। क्या आप लोग ऐसे भूल जाओगे छोटी छोटी चीजें तो फिर क्या फायदा होगा बताओ। देखो, हम्म नीचे से दूसरा पैराग्राफ। यह ध्यान रखना अत्यंत आवश्यक है कि स्थान विशेष पर द्रव्य शब्द का जो प्रयोग किया जा रहा है वह द्रव्यार्थिक नय के विषयभूत द्रव्यांश के संदर्भ में या प्रमाण की विषयभूत वस्तु के संदर्भ में है। इसी बात की स्पष्टता के लिए कभी कभी संपूर्ण वस्तु को प्रमाण का द्रव्य एवं द्रव्यांश को द्रव्यार्थिक नय का विषय कह दिया जाता है। तो उस अपेक्षा से आगम में ऐसा थोड़ा अंतर। अच्छा, इससे ऊपर वाला पैराग्राफ देखिए। तथा आगम में भी इस प्रकरण में प्रायः इसी अर्थ में इसका प्रयोग किया जाता है। किस अर्थ में प्रयोग किया जाता है? पर्याय को गौण करके जो मात्र सामान्य को प्रयोग किया जा रहा है। तथापि आगम में भी कहीं कहीं सामान्य विशेषात्मक अर्थात द्रव्य पर्यायात्मक प्रमाण की विषयभूत विषयभूत वस्तु को भी द्रव्य कह दिया जाता है। तो उस अपेक्षा से इनमें थोड़ा अंतर होता है। ठीक है, ये दूसरा प्रकरण हो गया। तीसरा प्रकरण इसमें आया था <clears throat> हाँ हाँ, सर्वथा शब्द का क्या आशय होता है? क्योंकि जिंदगी में हम ये शब्द बहुत प्रयोग करते हैं, बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है, हम जो हम जॉन कह रहे हैं वैसो ही आए, ऐसा कहते हैं ना हम। तो अब ये ही का प्रयोग, सर्वथा का प्रयोग हम बहुत करते हैं। तो वो बात को समझाने के लिए उन्होंने कहा कि भैया ही का प्रयोग दोनों अर्थों में होता है, कथनचित भी पूर्ण भी। कथनचित होगा तो किस अर्थ में होगा? प्रमाण के। और ही सर्वथा के अर्थ में होगा तो अपेक्षा लगाकर नयों में। इस प्रकार से आप दोनों जगह उसे घटा सकते हैं, है ना?
कथनचित का मतलब कथनचित बस है कि अपेक्षा लगाना।
नहीं, बिना अपेक्षा लगाए तो कथन, हाँ नहीं, अपेक्षा को प्रकट किए बिना मात्र कथनचित मानना प्रमाण का विषय। अपेक्षा लगा दिया नय का विषय, अपेक्षा नहीं भी लगाए तो भी नय का विषय, लेकिन अपेक्षा लगा दी तो सम्यक नय का विषय। अपेक्षा नहीं लगाई तो भी आप जो कह रहे हो ही लगा करके वो भी है तो नयात्मक, लेकिन मिथ्या नयात्मक वैसा। अच्छा चलो, ये भी बात हो गई। अब इसके बाद में हमने गुणार्थिक नय के बारे में थोड़ी चर्चा की थी, ठीक है। गुणार्थिक नयों के दो दो निष्कर्ष कौन कौन से थे भैया? बोलो कृणाल जी। द्रव्यार्थिक नय के दो निष्कर्ष कौन कौन से थे? वो ऐसा है ना भैया, हाथ उठाने को मना करवाया है पढ़ाते हुए, तो मैंने कहा बच्चे से ही पूछ लेते हैं सीधे। बोलिए। नहीं, पीछे महिला वर्ग,
सर वो सामान्य कहा जाएगा तो द्रव्यार्थिक नय के अंतर्गत आता है।
शाबाश, बहुत बढ़िया।
और जब विशेष रूप से कथन होगा तो पर्याय
उसके लिए एक शब्द विशेष का प्रयोग है। गुणों में गर्भित करने के लिए क्या पर्याय दो प्रकार की होती है।
तो फिर होगा। अ, सर अ, सर
जब हम सहभावी रूप अर्थ में उसको प्रयोग करेंगे तो ये पर्याय आर्थिक नय में चला जाएगा। तो ये दो शब्द उसमें प्रधान है। सामान्य को प्रधान करेंगे तो किसमें चला जाएगा? द्रव्यार्थिक नय में। और विशेष अर्थात सहभावी पर्याय को प्रधान करेंगे तो ये गुण में चला जाएगा। ऐसा इसमें एक संधि दी गई थी और ये दोनों ही बातें राजवार्तिक में कही गई हैं। श्लोकवार्तिक में मात्र पर्याय को प्रधान करके बात कही गई थी। थोड़ा सा टेक्निकल कभी कभी ये विषय हो जाता है क्योंकि ये बहुत उल्लेख है, मतलब जिनवाणी में इतना नयों के बारे में उल्लेख है कि भाई साहब पूछो नहीं। अच्छा बताओ, सबसे पहले नए शब्द का यूज किसने किया था जिनवाणी में?
aacharya kundkund समय सार पहले सातवीं का था, फिर आठवीं, सॉरी छठवीं सातवीं का था।
कहाँ कहाँ? छठवीं सातवीं गाथा में कब कर दिए हैं?
जान बोध।
व्यवहारणो भासदि जीवो देहो यह, ये तो सत्ताईस हो गई। आठवें नंबर की गाथा क्या है?
आठवें नंबर की गाथा वो, अरे
क्या
चढ़ा भी सकते
अणज्जभासम विनादुगाहेदुम तह व्यवहारेण विना परमत्थो दे नहीं। और बताओ इसके आगे कुछ। ग्यारहवीं है व्यवहारस,
बरस व्यवहारेण
पूजा क्रीड़ा अच्छी बात है।
अरे तेरहवीं हो गई बेटा, तेरहवीं है वो। अच्छा कोई नहीं, लेकिन ये बात सही है कि समय सार में उन्होंने सबसे पहले नयों का प्रयोग करके सारी बात कही थी, तो वो वहीं से सारा जितना भी आगे Naychakra लिखे जाते हैं उनमें सब में समय सार की गाथाओं को कोट किया जाता है। अच्छा चलो ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया, और आगे बढ़ते हैं। द्रव्यार्थिक नय पर बात होगी। इसके बाद फिर एक और प्रकरण आया था कि भैया नयों की क्या जरूरत है, जब प्रमाण से हमने पूरी वस्तु को जान ही लिया है तो नयों से क्या जरूरत है। जब हमने जान ही लिया है कि जगत के भारत देश में रहने वाले भारतवासी हैं और परदेश में रहने वाले परदेशवासी हैं, तो इतने में हमें पता चल गया कि विश्व में दो टाइप के लोग होते हैं। इनसे अपना संबंध एक जैसा होता है क्या भाई साहब? अपने घर वालों से बात हम अलग तरीके से करते हैं, पाकिस्तान से बात हम अलग तरीके से करते हैं, अमेरिका से बात हम और ही अलग तरीके, चीन से तो हम बात ही नहीं करते। ये जो भी परिस्थिति बनती है, ये सारी परिस्थिति कैसे बन जाती है? नयों की प्रधानता से। जब आप नयों को प्रधान नहीं करोगे तो आपको दो चीजों के बीच का डिफरेंस समझ में नहीं आएगा। सबको एक बराबर हाँकने से तो काम नहीं चलता। कक्षा में हर प्रकार का विद्यार्थी होता है, सबके साथ एक एक सा व्यवहार करना चाहिए क्या वार्डन को, प्राचार्य को? प्राचार्य हमारे साथ एक जैसा पक्षपात करते हैं। अरे पक्षपात तुम्हारे वस्तु के स्वभाव में है भाई साहब, पक्षपात तो होना ही है, आज नहीं कल होना है, कल नहीं परसों होना है। अच्छा, और कुछ कुछ पक्षपात जगत में होता है, मतलब हो रहा है, ज्ञान में पक्षपात है, श्रद्धान में पक्षपात है, चारित्र में पक्षपात है। लेकिन कुछ पक्षपात काल्पनिक भी होता है। काल्पनिक मतलब हमारे साथ बुरा किया गया, अरे तुम्हारे साथ जो किया गया किया गया, हमारे साथ बुरा किया, हम ऐसा, मम्मी तो बस मुझे ही पकड़ती, वो छोटी बहन कुछ भी करे, कुछ मेरी ही जान का, ये ये सारी हमने मनगढ़ंत कल्पनाओं में हम बहुत सारा विरोध खड़ा कर लेते हैं। लेकिन अब विरोध की आवश्यकता जहां है वहां है, जहां नहीं है वहां नहीं है। इसलिए कैसा हो जाती है परिस्थिति, दुधारू तलवार जैसी, आ, वो क्या कहते हैं, क्षितिज जैसी। क्षितिज की परिभाषा क्या होती है भाई साहब? That silver line which differentiates the land from the sky is called as horizon.
क्षितिज किसे कहते हैं? तो भूतल को जो आकाश से पृथक करती है एक पंक्ति, उसको कहते हैं क्षितिज। तो अब क्षितिज के इस पार चले जाओगे तो बात बदल जाएगी, उस पार आ जाओगे तो बात बदल जाएगी। और क्षितिज वास्तव में कोई लाइन है ही नहीं, क्योंकि वस्तु में तो कोई भेद है ही नहीं। वो सारी की सारी लाइनें जो भी हैं आपने अपनी समझ में बना रखी होती हैं, वो इतना सा बात। ठीक है, चलो। तो फिर प्रकरण चालू हो गया जहर का कि भाई साहब नए जहर होता है क्या? अरे नहीं भाई साहब, ये डाइल्यूटेड जहर है जो कि औषधि का कार्य करता है, तो बिना आप औषधि के प्रयोग के ये सब काम नहीं कर पाओगे। तो पुराना थोड़ा अपन ने विषय ऐसा देखा था। अब एक नया प्रकरण चालू हुआ था। चलो ठीक है, आपने कह दिया नयों की आवश्यकता है। आत्मानुभूति कौन से नए से होती है भैया? द्रव्यार्थिक नय से होती है कि पर्यायार्थिक नय से होती है? द्रव्यार्थिक नय से होती है। तो फिर पर्यायार्थिक नय का गला क्यों नहीं घोट देते?
उसकी भी जानकारी जरूरी है तो उसको शुरू में।
वाह। तो अब आज दादा ने अंत में जाकर के इसी का निष्कर्ष ऐसा दिया है कि पर्यायार्थिक नय की विषयभूत वस्तु को नहीं जाना तो विकार कहां रहता है ये नहीं पता चलेगा। विकार कहां रहता है? पर्याय में रहता है, तो इसलिए पर्याय से उसका निपटारा करना पड़ जाता है। उस प्रकार की परिस्थिति को यहां पर व्यक्त किया जा रहा है। चलो प्रकरण को एक बार पढ़ के देखते हैं। कल हमने थोड़ा बहुत प्रकरण इसमें देखा था कि द्रव्यार्थिक नय की क्या उपयोगिता है और पर्यायार्थिक नय की क्या उपयोगिता है। बोलिए।
भैया आपने बोला था आत्मानुभूति
हाँ आह हाँ राइट। ये द्रव्यार्थिक नय का विषय है जो कि पक्षातिक्रांत में अनुभव में आता है। तो विषय की अपेक्षा अंतर है और नय की अपेक्षा अंतर है। मतलब नय से हम विकल्प करके वस्तु को जान रहे हैं, लेकिन वस्तु में कोई नय नहीं है। जैसे आ, कल ही न्याय दीपिका में एक बहुत बढ़िया प्रकरण आया था जहां उन्होंने पूछा कि वाक्य किसे कहते हैं, वाक्य वचन किसे कहते हैं। तो उन्होंने कहा पदों में जो परस्पर सापेक्षता होती है उससे वस्तु का जो निरपेक्ष संबंध पैदा कराता है उसका नाम वाक्य है। क्या बोला? बातों बातों का हिसाब बातों से नहीं लगाया जाता, बातों का हिसाब उनके द्वारा बताई गई वस्तु से लगाया जाता है। तो जब आप वस्तु को देखोगे तो वो तो नया अतीत है, उसमें कोई अंतर नहीं पड़ रहा। लेकिन अब उसमें जो परिस्थिति है तो आज शुद्धता अशुद्धता दोनों है। तो अब शुद्धता और अशुद्धता दोनों को मिलाकर के आपने उस वस्तु को देख लिया तो उसे प्रमाण का विषय कह देते हैं। आपने उसमें ये शुद्धता अशुद्धता को जाओ चूल्हे में होगी है हाओ मान लिया, लेकिन उसका एक अभेद जो वस्तु में जीवत्व चैतन्य चैतन्यत्व परम भावग्राहीपना होता है उसको ग्रहण करने, तो वो द्रव्यार्थिक नय का विषय कहने में आता है उस अपेक्षा से <clears throat> है ना। तो बड़ा बढ़िया उन्होंने चित्रण करने की कोशिश की है। दादा ने बड़ा माइन्यूटली इस विषय को देखा है। देखो पर्यायार्थिक नय का विषय शुद्ध हो सकता है कि नहीं हो सकता है?
पर्यायार्थिक नय का विषय शुद्ध हो सकता है कि नहीं हो सकता है? कारण शुद्ध पर्याय। अरे तुम स्वभाव से शुद्ध हो, हो स्वभाव से शुद्ध, तो पर्याय भी तुम्हारी शुद्ध है कि नहीं है? नहीं, पर्याय में तो मोह राग द्वेष है।
कब कैसी पर्याय
पर्याय आनी नहीं चाहिए।
अच्छा, तुम्हारी प्रति समय जीवत्व गुण की पर्याय हो रही है कि नहीं हो रही? वो अशुद्ध हो रही है कि शुद्ध हो रही है?
परिणाम के साथ
जीवपना तो कभी नहीं जा रहा ना, चाहे वो निगोद अवस्था में भी क्यों ना चला जाए। उस अपेक्षा से जीवत्व जो कंटिन्यूअस चल रहा है वो पर्याय में भी पारिणामिक भाव है। समझ गए?
परिणाम नहीं करेगा तो पर्याय शुद्ध कैसे होगा?
फिर से,
जीव शुद्ध परिणाम नहीं करेगा तो पर्याय शुद्ध कैसे होगा?
ये करेगा से होता, करेगा तो हम क्यों ना कर लेते?
जो होना सुनिश्चित है।
नहीं, वो चूल्हे में गया जो होना है सुनिश्चित। अभी तो हमको ये बताओ, पर्यायों में जो परिवर्तन होता है, मुझ मैं आपसे पूछता हूं, चलो एक काम करो तुम, आ, हाँ मुझे स्केटिंग करके दिखाओ। स्केटिंग करना आता है आपको? स्केटिंग आ,
हाँ हाँ शुद्ध।
अच्छा, एरोबिक्स करना आता है
तो आप बोल दे आप ऐसा कुछ नहीं आता।
है ना? तो कहने का मतलब यह है, हर चीज की अपनी एक क्वालिटी होती है, हर चीज की अपनी एक अंडरस्टैंडिंग होती है, हर चीज तक पहुंचने का अपना एक रास्ता होता है। यदि जो जब जो होना है सो होना है के हिसाब से विचार किया जाता तो तत्वार्थ सूत्र में सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्राणी मोक्ष मार्ग लिख सकते भी। जब जो होना है हो जाएगा, तो जब मोक्ष जाना है चला जाएगा, मोक्ष का मार्ग क्यों बता रहा है?
तो पुरुषार्थ तो करना पड़ेगा।
पुरुषार्थ आप समझ नहीं रहे, आप जिन शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं ये सारे के सारे शब्द बिल्कुल चिल्लर हैं। चिल्लर मतलब बहुत ही छोटे छोटे अर्थों में प्रयोग होने वाली चीजें। तो पुरुषार्थ किसे कहते हैं? पुरुषार्थ उसी समय होता है जिस समय काल लब्धि होती है, उसी समय होनहार होती है, उसी समय निमित्त होता है, तो एक भवितव्य होता है। तो ये सारे के सारे काम जब मिलकर के एक साथ हो रहे हैं तो परिस्थिति कहां आकर के टिक जाती है कि अकेले पुरुषार्थ से तो होने वाला नहीं है। तो अब तुम लगे रहो जितना तुम्हें स्केटिंग सीखना है, स्केटिंग सीखना है, चलो किताबें लेके आते हैं आज। Skate skating is called where you have rollers on your wheels. This is a wonderful thing to do, you enjoy it, the the wind comes and it makes you feel wonderful.
तो ये
तो ये ये सारी जितनी आप बात कर रहे हो ये किताबी बातें हो गई, लेकिन इनकी प्रयोगात्मक अवस्था का क्या होगा? तो कहने का मतलब ये है, ये बहुत बढ़िया एक बहुत ही सूक्ष्म पंक्ति दादा ने यहां दी है, आज आएगी प्रकरण में, मैं आपको बताता हूं जैसे ही वो आती है। तो अभी तो मुद्दा इतना सा है कि हम क्या समझने की कोशिश कर रहे हैं, द्रव्यार्थिक नय को तो मानने के बारे में श्रोता ने स्वीकृति दे दी है, लेकिन उसको पर्यायार्थिक नय से प्रॉब्लम है। क्यों? क्योंकि पर्यायार्थिक नय की जरूरत इसलिए नहीं है क्योंकि वो हमारा ध्येय नहीं है।
ठीक है, अनित्यता कैसे आपका ध्येय हो सकती है? ध्येय ध्येयभूत वस्तु को तो बने रहना पड़ता है ना, तो भले ही वो बदल रही हो लेकिन उसे नित्य तो बना रहना है इस दृष्टि से, नहीं तो फिर ध्येय पकड़ में कैसे आएगा, है ना। तो वो एक चिंतन करने के लिए उन्होंने ये बात यहाँ पर बताई है। पर्यायार्थिक नय की क्या आवश्यकता है, देखो गुरुदेव गुरुदेव के कोटेशन से पढ़ते हैं। माइक दीजिए इधर अंकित जी को। हाँ, page number two three four, नीचे से तीसरा पैराग्राफ, दोनों नयों की उपयोगिता। माइक। हम्म
दोनों नयों की उपयोगिता, आवश्यकता एवं सफलता का स्वरूप स्पष्ट करते हुए इस युग के महान आध्यात्मिक सत्पुरुष श्री kanjiswami कहते हैं, जीव का स्वरूप दो नयों से बराबर ज्ञात होता है, अकेले द्रव्यार्थिक नय से या अकेले पर्यार्थिक नय से ज्ञात नहीं होता। इसलिए दोनों नयों का उपदेश ग्रहण करने योग्य है।
ठीक है, किसका स्वरूप समझने के लिए भाई साहब?
जीव का
जीव का, जीवों का नहीं, अपना जीव संभाल लो बस, बाकी नहीं चाहिए। हाँ चलिए, हाँ नहीं नहीं नहीं, पाप है वो तो।
एक
चलो
एकांत द्रव्य को ही स्वीकार करें और पर्याय को स्वीकार ना करें तो पर्याय के बिना द्रव्य का स्वीकार किसने किया और किसमें किया?
देखो क्या बढ़िया लाइन दी उन्होंने, ख्याल में आया आपको? aatma का अनुभव हो रहा है, aatma का अनुभव हो रहा है, कहां कहां हो रहा है aatma का अनुभव? aatma यदि द्रव्य है तो उसका अनुभव कहां हुआ?
aatma ही के अंदर हो।
अरे पर्याय में ही तो होगा, इसलिए पर्याय को भी आपको मानना पड़ेगा, अन्यथा कभी शुद्ध अशुद्ध पर्याय ये नाम ही नहीं पढ़ पाएंगे उसके। अशुद्ध पर्याय को अशुद्ध पर्याय कब कहते हैं? क्योंकि वो पर्याय है नहीं, क्योंकि वो स्वद्रव्य का आश्रय छोड़कर परद्रव्य का आश्रय कर रहा है। जब तक आपको Naychakra पढ़ने के लिए इस किताब की आवश्यकता पड़ रही है तब तक क्या प्रॉब्लम है? वस्तु नहीं ख्याल में आ रही है, हमारे समझ में आ नहीं रहा है, तो वो उस बात की स्वीकृति है कि हम कमजोर हैं, हम सिद्धों जैसे अभी पौरुषवान हुए नहीं हैं। ये उस बात को समझने का एक प्रयास है। हाँ चलिए,
और मात्र पर्याय ही स्वीकार करें, द्रव्य को स्वीकार ना करें तो पर्याय कहाँ दृष्टि लगाकर एकाग्र होगी?
जो देखियो, अब वस्तु को हम शुद्धाशुद्ध कब कहते हैं? तो जब जो पर्याय जिस प्रकार के द्रव्य को आश्रय लेती है उसके आधार पर हम उसका ये नामकरण करते हैं। तो उसी दृष्टि से उन्होंने कहा कि द्रव्य को स्वीकार नहीं किया तो फिर हम सब बौद्धों जैसे बिना आधारभूत वस्तु के आधेयों को लेते घूमते रहेंगे। मतलब उम्र लटकती मिलेगी आपको किसी एक खूंटे पर, आ, मतलब एक जंगल की एक साथ लाइनें हैं, सारी पेड़ों की लाइनें लगी हुई हैं। आ, एक पहला साल वहाँ एक पेड़ पर लटका है, दूसरा साल एक पेड़ पर। तो जब भी हमें जो चाहिए पड़ता है हम जाते हैं, उठाते हैं। तो ऐसे ऐसे लोगों ने एम सी यू में बना रखे हैं यूनिवर्स। वो कहते हैं वहां मेमोरी स्टोर रहती है, आप जब चाहो एक मेमोरी उठाई, जिया उसको छोड़ दिया, दूसरी मेमोरी उठाई, जिया और छोड़ दिया, मतलब कुछ भी। जब आपको बच्चों की मेमोरी चाहिए आप बच्चों की मेमोरी का एंजॉय कर लो, आप जब आपको बुढ़ापे की मेमोरी चाहिए बुढ़ा की। तो ये पहला सबसे पहला काम हुआ था जब ये सबसे ज्यादा हिट हुआ था, मतलब पूरे भारत देश में, वो मैट्रिक्स से हुआ था। कियानू रीव्स उसके नाम से बड़ा फेमस हुआ था वो एक्टर। आ, तो दुनिया में कहीं भी कुछ भी आप जब चाहे जिस रियलिटी में जाएं घुस करके पहुंच सकते हैं। आपको बचपन का एंजॉयमेंट चाहिए अभी कराते हैं। अब भैया वो सारा का सारा यहां है अब, या यहां से भी बदल जाएगा। बचपन का एंजॉयमेंट अब जो भी है भाई साहब यहीं से बचा है, वो यहां से नहीं बचा है। तो अब आपको जब चाहिए तब ले लो, छुट्टी पाओ। लेकिन नहीं, अब खा नहीं सकते उतना, अब खेल नहीं सकते उतना, अब हिल नहीं सकते उतना, तो हमें उसमें दिक्कत हो जाती है। तो बस उतनी सी बात है। शरीर के चंचलता को मिस करना कोई समझदारों की हरकतें नहीं है। यदि मैं बच्चा होता तो, यदि मैं कुछ साल पीछे चला जाऊं तो।
यौवन अवस्था में भूल जाएगा फिर।
तो एक बार ऐसा हुआ, एक अमेरिका के सिक्स्थ क्लास के सॉरी <clears throat> टेंथ क्लास की क्लास में एक टीचर ने कराई एक्टिविटी, भाई बताओ अब आपको अपने बचपन में बचपन के आपको कुछ कहना है तो आप उससे क्या कहेंगे? तो किसी ने कहा मैं उसको कहूंगा कि भैया तू तू नहीं, उससे आज कुछ चाहिए होगा उसकी अपेक्षा से, मतलब भाई तू पढ़ाई कर ले तेरी जिंदगी बेहतर हो जाएगी, बेहतर।
मैं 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 बोलूंगा
भाई इतनी मस्ती कर रहा है आज जिंदगी में सारे के सारे प्रॉब्लम्स भोगने पड़ जाते हैं। क्या बोलोगे तुम?
मैं बोलूंगा मस्ती इतनी करना कि बड़े में पछताओ मत कि मैं बचपन में मस्ती नहीं करता हूँ।
सही बात है, जैसे कि मैं पछता रहा हूं आज। गहरी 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 बात, सही बात है। <clears throat> और यहाँ वो यहाँ बैठ करके ये बता रहा है कि मैं मस्ती कर रहा हूं, मतलब सही है, चलो कोई नहीं। हाँ, तो एकमात्र विद्यार्थी ने कहा कि मैं अपने बचपने को कहूंगा thank you, क्योंकि तूने जो मुझे आज बना दिया है वो नहीं तो मैं कहां बन पाता, कि जो तू था उसने ही मुझे आज जैसा बनाया बनाया। ये आज की स्वीकृति की बात है। हम जनरली अपने इतिहास को, अपने पास्ट को चेंज करने की कोशिश करते हैं, उससे कुछ ना कुछ बदल जाए, शायद कुछ चेंज हो जाता, शायद बाहुबली में हमको दो चार किताबें और पढ़ा दी होती तो क्या होता, शायद songadh में दो चार किताबें कम पढ़ाई होती तो परेशानी कम होती।
शायद आज
सारा का सारा हमें पास्ट की गिल्ट इतनी गहरी होती है कि हम आज की स्वेल्ट में बहते नहीं हैं, तो वो और स्मेल करते रहते हैं। I mean ठीक है, <laughs> ऑल राइट। तो उसकी अपेक्षा से ये बात है कि भैया पर्याय की स्वीकृति क्यों चाहिए आपको? पर्याय की स्वीकृति क्यों चाहिए? अरे बिना द्रव्य के पर्याय रहती कहाँ है, उसका कोई आधार ही नहीं होगा, तो वो आएगी कहाँ से और जाएगी कहाँ। चलिए पढ़ो आगे।
इसलिए दोनों नयों का उपदेश स्वीकार करके द्रव्य पर्याय की संधि करने योग्य है।
संधि में समझाओ,
द्रव्य पर्याय
संधि मतलब जहां जैसी जो आवश्यकता हो वैसा। जैसे आ, संस्कृत में हम संधि करते हैं, संधि अकेले संधि नहीं होती, वहां समास युक्त संधि होती है। जैसे मैंने कहा प्रत्येक, अब ये जो संधि है ये संधि अकेली नहीं है, ये अव्ययी भाव समास की संधि है, जहां प्रति को हम बार बार करेंगे, समझ गए। ऐसे ही आप कोई अध्यात्म एक संधि है, अधि आत्म, ये भी कौन सी संधि हो गई? तो ये अव्ययी भाव समास रूप संधि हो गई। अब जैसे स्वरूपास्तित्व, स्वरूप और अस्तित्व, स्वरूप में ही रहता है जिसका अस्तित्व। अब ये जो संधि है ये बहुव्रीहि समास की। तो ऐसा करके हम क्या करते हैं, वो संधियां हमेशा एक आवश्यकता को लिए होती हैं, वो आवश्यकता कभी द्रव्यात्मक होती है, कभी पर्यायात्मक होती है, वैसा। चलिए
द्रव्य पर्याय की संधि का क्या अर्थ है? दोनों एक है।
बता रहे हैं बता रहे हैं
पर्याय को पृथक करके लक्ष्य में ना लेते हुए अंतर्मुख करके द्रव्य के साथ एकाकार करना, अर्थात द्रव्य पर्याय के भेद का विकल्प तोड़कर एकता रूप निर्विकल्प अनुभव करना, सो द्रव्य पर्याय की संधि है। वही दोनों नयों की सफलता है।
जी, हमें समझ में नहीं आया। पर्याय को पृथक करके लक्ष्य में न लेते हुए अंतर्मुख करके द्रव्य के साथ, जी जी सब क्या मतलब है? जब द्रव्य और पर्याय दोनों वस्तु में हैं तो दोनों का अनुभव करने में क्या प्रॉब्लम आ जाएगी? वस्तु में जितना द्रव्य है उतनी पर्याय है कि नहीं है भरतराज भैया? है। वस्तु में जितनी पर्याय उतना द्रव्य, मतलब कभी भी किसी अवस्था में आत्मा में से हम पर्यायों को अलग कर सकते हैं क्या? मतलब पर्याय छुट्टी ले रही हैं आज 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 नहीं आ रही मैं, ऐसा तो कुछ होता नहीं है। द्रव्य ने चलो थोड़ी देर के लिए आज स्विट्जरलैंड चलते वेकेशन पर, पर्याय तुम यहां करती रहो, तुमको जो भी करना है, ऐसा कर सकते हैं? नहीं कर सकते। तो द्रव्य पर्याय अलग नहीं हो सकते, तो ये अलग करवा क्यों रहे हैं?
क्योंकि अगर पर्याय में रहोगे तो तुम द्रव्य को कैसे जानोगे?
अरे बेटा एक एक करके ऐसे तो सब बोलने लगेंगे तो दिक्कत ना हो जाएगी हमको। हाँ बताओ, कोई जरूरत नहीं है दोनों को। तो फिर दादा पागल हो गए क्या जो ऐसी बातें लिखी है यहाँ? अरे यार
गुरुदेव श्री को होगा
आज तो अरे दादा गुरुदेव में अभी अंतर ही कितना कर रहे हैं हम। चलो तो इस परिस्थिति में, हाँ बोलिए भाई साहब।
जो पर्याय है वो तो द्रव्य का अनुभव करने वाली है, तो वो अनुभावक में आ जाएगी, द्रव्य अनुभव्य में आ जाएगा, तो वो उनकी दोनों की संधि हो जाएगी।
ठीक है, how how, तो तुम यही कहना चाह रहे हो ना दोनों आ गई, फिर ये क्यों कह रहे हैं कि उसको लक्ष्य में न लेते हुए?
तो लक्ष्य में नहीं है वो, अनुभाव्य में नहीं है पर्याय।
अरे क्योंकि अनादिकाल से पर्याय को लक्ष्य में लेके बैठे ही तो थे, नहीं तो मुक्ति मिली कहां?
चार
मुद्दा कुछ समझ में आया? हमें पर्याय आर्थिक नय के विषयभूत पर्याय का तो अनुभव है ही। हर्षिल भैया, हर्षिल ही नाम है ना? हाँ, समझ आ रहा है आपको बात? अच्छा बताओ, देवगति की पर्याय का एक्सपीरियंस है कि नहीं आपको? मनुष्य गति के पर्याय का, देवगति, सारी पर्यायों का एक्सपीरियंस है कि नहीं? तो पर्याय का स्वरूप तो हमें पता ही है भाई, क्या नई बात है? प्रॉब्लम ये थी हमने उस पर्याय को द्रव्य मान लिया था, मैं जिस अवस्था में हूं वो हमेशा बनी रहेगी। तो प्रॉब्लम ये नहीं है, प्रॉब्लम क्या नहीं है, प्रॉब्लम क्या नहीं है कि द्रव्य पर्याय दोनों वस्तु में नहीं होती, होती है, लेकिन हमें अनादिकाल से आदत पर्याय आर्थिक नय की वस्तु को द्रव्यार्थिक नय की वस्तु मानने की पड़ी है। तो प्रॉब्लम कहां हो गई? पर्याय आर्थिक नय का विषय तो हमारे एक्सपीरियंस में आ रहा है, शुद्ध परिचिदानुभूता, लेकिन हमें किसका एक्सपीरियंस समझ में नहीं आ रहा है? द्रव्य का। भाई मैं था, मैं हूं और मैं रहूंगा। अब मुझ में ऐसा जो भी मैं एक्स्ट्रा ला रहा हूं, मैं जिस भी एक्स्ट्रा चीज को अपना समझ रहा हूं वो मेरी नहीं है। अब तुमने यदि किताबों को अपना समझ रखा है तो वो तुम्हारी नहीं है, मम्मी पापा को अपना समझ रखा है तो वो तुम्हारी नहीं है, शरीर को अपन, अपना समझ रखा है वो तुम्हारी नहीं है। मोह राग द्वेष, my choices, मैं खाने में ये खाता हूं, मैं ये खाने में ये नहीं खाता हूं, वो तुम्हारा स्वभाव नहीं। आए दिन चेंज होता है भाई ये। अभी तुम खीर खा लो बेटा, दिन में चार दिन पच जाएगी बेटा, जब तुम और दस साल बीत जाएंगे तो एक दिन की खीर पचना मुश्किल हो जाएगी।
हलवा
अरे आलू हलवा का तो अब मेरे को मेरी आंखों के आगे एक्सपीरियंस भी नहीं है कि हलवा नाम की चीज क्या होती है और उसका एक्सपीरियंस क्या होता है, पता नहीं कब से नहीं खाया, पचता ही नहीं है तो कहां से खाएंगे। अब परिस्थिति परिस्थिति की बात है। तो ये ये एक सीन समझाने के लिए बात है। हम अपनी चॉइसेस को बहुत बड़ा समझते हैं, हम अपने अचीवमेंट्स को बहुत बड़ा समझते हैं। मैंने ये पाया, मैंने ये पाया, अरे तूने नहीं पाया है, ऐसे लाखों लोगों ने पा लिया है जो तू लाने की बात कर रहा है।
चौरासी लाख
क्योंकि आप एक सपोज मान करके चलिए, आप क्रिकेट में फर्स्ट आए, ठीक है, तो क्रिकेट में फर्स्ट आने वाले तुम फर्स्ट हो क्या? क्रिकेट गेम जिसने चालू किया होगा वो तो हर बार ही फर्स्ट होगा।
भले ही खेल, अब तो तुम कौन सा बचने वाले हो। <laughs> तो उस अपेक्षा से द्रव्यार्थिक नय की वस्तु को देखो। द्रव्यार्थिक नय की वस्तु को देखो मतलब इन पर्यायों में बढ़ती हुई आत्मा में अपने आप को समेटने की कोशिश मत करो। ये पर्याय तो जाएंगी, चली जाएंगी, तुम इनके आधार पर आत्मा को सिमटने का कार्य, समेटने का कार्य नहीं कर पाओगे। सिमटने का कार्य कर लो, समेटना छोड़ दो, ऐसा जो भी आपको समझना है। चलिए अब इसके बाद की वो लाइन है जो मैं आपको यहां दिखाना चाह रहा था, पढ़िए।
पर्याय को जानते हुए उसी के विकल्प में रुक जावें तो वह नय की सफलता नहीं है। उसी प्रकार द्रव्य को जानते हुए यदि उसी में एकाग्रता ना करें तो वह भी नय की सफलता नहीं है।
अरे क्या बात कही है उन्होंने, मतलब बात तो देखो आप, जबरदस्त। पर्याय को जानते हुए उसी के विकल्प में रुक जावे। हमने smarak में क्या पढ़ लिया, द्रव द्रव्यानुयोग संबंधित जितने शास्त्र हैं थोड़ा बहुत उनका अच्छा अध्ययन हो गया, समय सार पढ़ लिया, प्रवचन सार शिविरों में पढ़ लिया होगा, पंचास्तिकाय किसी शिविर में पढ़ लिया, पढ़ लिया हमको जितना पढ़ना था द्रव्यानुयोग। अब क्या रह गया, थोड़ा करणानुयोग रह गया है, थोड़ा चरणानुयोग भी तो रह गया है, चारों अनुयोग की संधि होनी चाहिए। थोड़ा प्रथमानुयोग, प्रथमानुयोग तो कुछ नहीं भैया, हमने कुछ नहीं पढ़ा, तो क्या करते हैं प्रथमानुयोग थोड़ा पढ़ लें। वो ये कह रहे देखो पर्याय को जानते हुए पता चल गई ना कि ये पर्याय है, पता चल गया ना कि ये संसार है, ये पर्याय है। अब हमें मजा किसमें आता है, उसके विकल्प में रुक जावे। पर्याय किसे कहते हैं? जो गुणस्थानों में बदलती है उसे पर्याय कहते हैं, जो मार्गणा स्थानों में बदलती है, जो सत्संख्या क्षेत्र स्पर्शन कालांतर भावल्प भत्वई, दिन भर अब बस वो पर्याय का ही चिंतन चलता है भाई। वो वो पांचों चारों भाव कौन सी अवस्था में पाए जाएंगे, वो चार प्रकार के ज्ञान कौन से, वो श्रेणी में जो व्यक्ति जा रहा है वो औपशमिक भाव में, वो क्षायिक सम्यक दृष्टि था, उपशम श्रेणी चढ़ रहा था, उसमें चारों भाव आ जाएंगे, ले लगा लो तुम सबरे।
यही होगा करो।
तो क्या हुआ भाई, पर्याय को जान लिया, अब किसमें मजा आ रहा है, उस पर्याय के विकल्प में ही मजा आ रहा है। ये पर्याय को मैंने जाना, मेरे जैसे कितने स्नातक हैं, कौन कहां काम करता है, मुझे किस फील्ड में काम करना है, चलो उसका नंबर ढूंढते हैं, उससे बात करेंगे, भाई साहब कुछ जुगाड़ लगवा दो।
कुछ नोट्स वगैरह दे दो।
तो ये सारी परिस्थिति किस बात को बताने के लिए होती है? पर्याय को जानने के बाद हमारा सबसे पहला चिंतन खड़ा होता है उसके विकल्पों में लगना। मेरी पर्याय क्या है? श्रावक पर्याय है, अविरति श्रावक।
अब क्या चाहिए मुझे? मुझे ब्रह्मचर्य चाहिए अपनी जिंदगी में, पर्याय में, पर्याय के नए विकल्प खड़े करने में। तो ऐसा पर्याय के नए विकल्पों को खड़े करने में अपना समय खराब करने की आवश्यकता नहीं। कुछ नया जिंदगी में प्रशांत भैया, कुछ तो नया होना चाहिए। ये वही नए नए के चक्कर में सारे पुराने बढ़ते जा रहे हैं और स्वरूप तक जाने का कार्य हो नहीं रहा है। कैसे प्रचार के नए माध्यम खोजने चाहिए। इंटरनेट आ गया है, अब जूम पर होनी चाहिए कक्षाएं, अब सारा का सारा यूट्यूब पर जाना चाहिए। अरे भाई ठीक है, समझ रहे हैं आप। तो उस दृष्टिकोण से ये सारा चिंतन कराया यहां जा रहा है। क्या बताने के लिए कि पर्याय पर कब तक टिके रहने का मूड है, तो उसे जरा छोड़ दो, वो वाली बात है। चलो पढ़ते हैं।
द्रव्य पर्याय दोनों को जानकर दोनों के विकल्प तोड़कर पर्याय को द्रव्य में अंतर्लीन अभेद एकाकार करके अनुभव करने में ही दोनों नयों की सफलता है।
अब देखिए, दोनों का विकल्प तोड़कर आ गई ना वही बात। दोनों नयों को पकड़ के रखना है क्या? नहीं। दोनों नयों में से किसी एक को पकड़ के रखना है क्या? द्रव्यार्थिक नय को पकड़ लेते हैं, बताओ पकड़ लें क्या? द्रव्यार्थिक नय के विषय को पकड़ लो तो सारी प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। कैसा होता है उसका विषय? तो देखो अगली लाइन में अंतर्लीन अभेद एकाकार, ऐसा
पर्याय
बोले बेटा एक मिनट। हाँ,
द्रव्यार्थिक नय और द्रव्यार्थिक नय के विषय उनमें अंतर क्या है?
द्रव्यार्थिक नय से जब हम अध्ययन करते हैं तो हमें पता चलता है कि aatma शुद्ध है, aatma पर्यायों में बंटती नहीं है, aatma एक अभेद रूप वस्तु होती है। ऐसा हमारे विकल्पों में aatma पकड़ में आ रही है। द्रव्यार्थिक नय के विषय पर जाओ तो वो भी आप कदाचित विकल्पों में ही खड़ा कर सकते हो। कैसे खड़ा कर सकते हो भाई? मैं कैसी aatma हूं? मैं एक शुद्ध अभेद aatma हूं। आहा हा हा। तो अब ये दोनों जो हो रहे हैं ये कहां हो रहे हैं? ज्ञानात्मक कल्पना में, जिसको विकल्प कहते हैं। तो जब हम बौद्धों का खंडन करते हैं ना, कल्पना पूर्णम अभ्रांतम प्रत्यक्षम, तो वो आशय इतना ही होता है। आपने जो भी कल्पना कर रखी है आपने उसमें अपने आप को एकाकार कर लिया है। निर्विकल्प की अनुभूति का नाम ही सम्यक दर्शन है, प्रमाण है। तो ये वही है, द्रव्यार्थिक नय के विषय को निर्विकल्प, पर्यार्थिक नय के विषय को सविकल्प कहते हैं। ये वहां भी परिभाषा घटित हो जाती है। तो आशय कितना सा हुआ? आशय इतना सा हुआ कि ये इस बात को अनुभूति का विषय बनाना है, मात्र तर्क वितर्क चर्चा का विषय नहीं बनाना है। ये वो वाले चिंतन पर बात है। लेकिन जैसी बातें करते हैं, जैसा खाओगे अन्न वैसा होगा। तो आप खाना मतलब जैसा आप साहित्य पढ़ते हो, जैसा आप चिंतन मनन करते हो, वैसा ही आपको काम आ जाता है। इसलिए कहते हैं कि ये पढ़ो, अच्छे से समझो, वो वाली बात है।
जैसा जो व्यवहार वैसा आएगा विचार।
द्रव्यार्थिक नय के विषय को उसी समय उसका विषय
पर्याय को शामिल किया मैंने, देखो पर्याय में द्रव्य अभेद करके।
तो अभेद करके का मतलब ये कि पर्याय आर्थिक नय से जो द्रव्य समझा, द्रव्यार्थिक नय से, सॉरी पर्यायार्थिक नय से जो पर्याय समझी, द्रव्यार्थिक नय से जो द्रव्य समझा, इन दोनों से जो वस्तु पकड़ में आई उसमें लीन हो जाओ, अपने आप को उसमें खत्म कर दो, अपने चिंतन मनन को उसके साथ अभेद कर दो, उसके सारे विकल्पों को खत्म कर दो। निश्चय स्तुति वाला जो प्रकरण है ना, जहां भक्ति करने वाला और भक्ति जिसकी की जा रही है वो क्या है, इन दोनों के लिए शब्द वहां क्या थे? स्तुत्य और स्तुति। स्तुति के योग्य जो व्यक्ति है और स्तुति, इन दोनों में जब एक पना हो जाए, समयसार गाथा इकतीस बत्तीस तैतीस निश्चय स्तुति की गाथाओं गाथाओं का प्रकरण है, जहां उन्होंने अभेद करने की बात कही। भाई साहब मतलब इतना गजब का चिंतन है। हम भक्ति करने जाते हैं, कल गए थे अपन लोग भक्ति करने, कितने बजे गए थे अपन भक्ति करने कल?
सात
पौने सात बजे गए थे।
हम सात बजे गए थे।
अरे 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 ओ, हम का मतलब टाइम, निश्चित टाइम। हम्म पौने सात बजे अपन लोग गए थे, साढ़े सात पे अपन वापस आ गए थे। हो गई क्या भक्ति? तो ये शब्दात्मक भक्ति है। फिर आप जब जिनवाणी को पढ़ने के लिए अपने मन से खोलते हो, एग्जाम के भय से नहीं, किसी और कारण से नहीं, जब आप मन से उसे चलो पढ़ते हैं भाई क्या कहना चाह रहे हैं, इन्होंने क्यों और ये सब लिखा है, क्या इसका औचित्य है, तो अब ये भक्ति कहाँ हो गई? ज्ञानात्मक भक्ति। लेकिन ये भी भेद रूप भक्ति हुई। अभेद रूप भक्ति हुई क्या हुई? जो पढ़ा उसे समझा और जीवन में अपना लिया, खत्म कहानी। इतना सा तो मुद्दा है, कितना जबरदस्ती उस पर कितना बातें करेंगे अपन, तो मुद्दा तो इतना सही होता है। बोलिए।
तो द्रव्य के विकल्प होते हैं
हाँ, द्रव्यार्थिक नय से आत्मा कैसी है ऐसा जानने के विकल्प
विषय को द्रव्यातिक के विषय।
हैं। हाँ, तो विषय, अब विषय कहकर के दो बातें हो गई। आ, आत्मा शुद्ध होती है, अभेद होती है, आत्मा शुद्ध होती है, अभेद, ये भी द्रव्यार्थिक नय का विषय है, क्योंकि तुमने अपनी कल्पना में जो द्रव्यार्थिक नय मान लिया है, तो कौन, अब मैं इमेजिन कर रहा हूं मैं शुद्ध हूं, मैं शुद्ध हूं, तो अब आ रहा है शक्ल आ, क्या नाम है, कृणाल की।
प्यास प्यास प्यास
दिमाग में जो कल्पना में अभेद, मैं अभेद वस्तु हूं, अब मैं मतलब कौन? कृणाल। आहा हा, काम खराब हो गया,
आत्मा ज्ञान दर्शन युक्त आत्मा।
समझ गए? तो हमने विकल्पों में वो आत्मा को बिठा लिया है। तो विकल्पों की आत्मा से तो काम, जैसे मैंने कहा मम्मी, जैसे आपसे कहा मैंने कि वो अपन स्कूल कॉलेज में थ्योरी और प्रैक्टिकल नहीं कराते, स्कूल कॉलेज में थियरी प्रैक्टिकल कराते हैं, पहले साइंस में बिठाया, बहुत अभी इधर का उधर केमिकल मिक्स कर दिया, दिक्कत हो जाएगी। तो भाई हमने तुझे इतना सा सोडियम दिया है, अब उसके साथ मैं तुझे क्लोरीन गैस दे रहा हूं, अब ये दोनों को किस टेम्परेचर पर, तो एक सौ बयासी डिग्री सेल्सियस पर, किस प्रेशर पर, तो तीस सी सी बाय, मतलब उसकी डेंसिटी के हिसाब से हमने बत्तीस सी बाय ग्राम्स के हिसाब से उसे आ, उसमें प्रेशर दिया, और फिर जब आप देखोगे तो उसमें छोटे छोटे नमक के पार्टिकल्स बन जाएंगे। तो अब ये पढ़ाना पहले पड़ता है, तो पढ़ाया आपको, आपने समझा, अच्छा ये ऐसा होता है, ये ऐसा होता है, ये इसमें ये होता है, अच्छा। तो पंडित जी प्रवचन कर रहे हैं, पंडित जी प्रवचन किस बात के कर रहे हैं? आत्मा भेद शुद्ध वस्तु है, परद्रव्य में इसका चिंतन मनन करना पाप है।
नक्की कर
अब आपने समझ लिया ये किस किस मुद्दे पर बात कर रहे हैं, द्रव्यार्थिक नय के विषय पर बात कर रहे हैं। अब ये जो आपको समझ में आया, समझ में आ गया ना, तो ये द्रव्यार्थिक नय का विषय समझ में नहीं आया होता तो आपको ये समझ में आता कि वो प्रवचनकार क्या कह रहा है, समझ में आ गया। लेकिन प्रॉब्लम क्या है भाई साहब, इसके बाद भी मैं द्रव्यार्थिक नय का प्रवचन करता हूं, कोई नहीं आता। दादा द्रव्यार्थिक नय का प्रवचन करते हैं, लोग भर के आते हैं। पंडित जी द्रव्यार्थिक नय का प्रवचन करते हैं, अरे देखो लोगों की भीड़, तुम दोनों का डिफरेंस ख्याल में आ गया आपको। तो ये मुद्दा इतना सा हो रहा है कि हम किस बात को कह रहे हैं और किस बात को हम समझ रहे हैं। तो उन दोनों का एक प्रैक्टिकल जब तक आपको उसका नहीं होगा तो प्रैक्टिकल कैसा होता है, तो उसको कभी द्रव्यार्थिक नय का विषय कह दिया जाता है और कभी उसको द्रव्य पर्याय दोनों से अतीत के रूप में प्रस्तुत कर दिया जाता है। तो ये तो सब भाषा की अपेक्षा से किया गया अंतर है, नहीं तो फिर हम समझा नहीं पाएंगे ना कुछ भी। ये प्रकरण अभी आगे और आएगा, ज्ञान नय, अर्थ नय और शब्द नय वाला, उसमें और विस्तार से इस पर थोड़ी चर्चा होगी। ठीक है, चलिए।
ज्ञानात्मक
<clears throat> हाँ भैया,
अनादिकाल से।
ज्ञानात्मक और भावात्मक अंतर
ज्ञानात्मक और भावात्मक में क्या अंतर होता है? हाँ, ज्ञानात्मक मतलब हमने अपने दिमाग में किसी चीज की कल्पना बना ली, मैंने कल्पना करके मान लिया कि मैं तो दो साल का बच्चा हूं,
कैसे भावना
मम्मी डुडू चाहिए, मम्मी मुझे घूमने जाना। दो से दो साल का बच्चा बोल पाता है क्या? नहीं, थोड़ा चार साल का मान लो, चार साल चार साल का बच्चा है, मम्मी भूख लगी, मम्मी मुझे यहाँ जाना है, मम्मी मुझे वहां जाना है, आ, मम्मी मैं तो जे एल एफ जाऊंगा। मतलब उसने जो सुन लिया है उसको वो हरकतें करनी होती हैं। अब ये मान करके तुमने अपनी जिंदगी जी रहे हो तुम, हाँ, ऐसे करके हमने कुछ भी कल्पना मान ली, तो वो कल्पना से क्या वस्तुस्थिति बैठ जाएगी। तो आपने कल्पना करके मान लिया कि ये शरीर नहीं रहेगा तो मेरी आत्म साधना नहीं हो पाएगी, इसलिए क्या करूं, खाऊं पीऊं ऐश करूं।
खाओ पियो ऐश करो।
तो अब ये प्रॉब्लम कहाँ आ गया? प्रॉब्लम ये आ गया कि तुमने मैं की परिभाषा किसमें बनाई और तुमने मैं का चिंतन क्या किया था, ये दोनों के बीच में संधि का भेद है। ठीक है, चलिए पढ़ो भैया।
अनादिकाल से यह आत्मा अनंत गुणात्मक निःशुद्धात्म तत्व से अपरिचित ही है, क्योंकि अपने वैभव के सम्यक परिज्ञान के अभाव में उसके उपभोग से वंचित ही रहा है।
ठीक है, अब देखो टोडरमल जी ने एक रोगी वाला उदाहरण दिया था, ठीक है ना। चलो दूसरे अध्याय से चालू हुआ था, बताओ दूसरे अध्याय में उन्होंने उदाहरण में क्या कहा था? सबसे पहले रोग की स्वीकृति आवश्यक है कि हमें रोग है।
निदान।
क्या रोग कैसे पता चल रहा है हमें रोग है? कर्म और नो कर्म से। जगत में ये सारे संयोग मिले हैं कि नहीं मिले हैं? इतने ही बच्चे आए आज, बस इससे आपकी स्थिति पता चल रही है। अरे बहुत दिमाग लगा रहा हूं, बहुत दिमाग लगा रहा हूं, विषय समझ में ही नहीं आ रहा। ज्ञानावरण कर्म की गड़बड़ है, कुछ तो गड़बड़ है। तो इससे हमें क्या पता चलता है? इससे हमें इतनी मोटी मोटी जानकारी मिल जाती है कि हमारी अवस्था क्या है, हम क्या जबरदस्ती अपने आप को समझदार समझ रहे हैं, इतने सारे बंधनों में रह रहे हैं। आप इमेजिन करके देखो, एक आदमी बढ़िया जिंदगी भर तक खेलता कूदता था और एक दिन उसे आ गया कोमा। आत्मा उतना ही उछल रही है, इच्छाएं बिल्कुल कम नहीं हो रही हैं, अब ये खा लूं, अब वो पी लूं, अब कुछ करने को जिंदगी में नहीं मिल रहा। बताओ शरीर बंधन जेल है कि नहीं है?
सोने की बेड़ी।
बड़ी आसानी से पता चलता है ये तो जेल है। जब तक वो जेल हमारे साथ उछल रही कूद रही है तब तक तो सब सही है। जैसे ही जेल ने अपने रंग दिखा दिए हैं, पुद्गल पुद्गलवत हो गया है, अब बताओ आत्मा क्या कर रही है उसके अंदर। एक जगह चोट लग जाए, कैसे भी करके ये ठीक हो जाए, बस कैसे, अब इसका दर्द बर्दाश्त नहीं हो रहा, तो टिंचर लगा दो, आदमी का वहां से विकल्प खत्म हो जाए, और दर्द हो गया, ले। <laughs> टिंचर आ, मतलब वो क्या बोलते हैं उसको, अच्छा हाँ ठीक है, हाँ प्रैक्टिकल।
बाद में बता दूंगा।
<clears throat> अरे स्पिरिट नहीं लगा देते हैं जिससे कि खून आना बंद हो जाए वो। <clears throat> तो ये सारा चिंतन क्या कराने के लिए भाई, शरीर तो जेल है, शरीर के साथ तो रोगों का स्थल है, ये सब पता चल गया।
Hydrogen hydrogen.
फिर उसके बाद दूसरा उदाहरण क्या दिया उन्होंने, इस उदाहरण को कैसे आगे बढ़ाया? अवस्था तो हो गई, अवस्था ही तो बताई है अभी, मेरी आज अवस्था क्या है। ती, तीसरे अध्याय में उन्होंने बताया इसका कारण क्या है। जब तक आपको इसका कारण नहीं पता चलेगा कि ये अवस्था हुई किस कारण से, क्या है हम में संसार की अवस्था और मोक्ष का स्वरूप, ये अगला प्रकरण आया। तो संसार में विविधताएं कौन कौन सी होती हैं वो बता दी। इसका कारण कौन है? मोह, राग, द्वेष।
चले गए हम अध्याय नंबर चार पर। फिर गलती से तुमने गलत डॉक्टर पकड़ लिया तो क्या होगा भाई साहब? अध्याय नंबर पांच, गलत डॉक्टर पकड़ लिया है तो तुम तुम्हारा रास्ता कभी सही नहीं हो सकता। अब कदाचित तुमने सही डॉक्टर पकड़ लिया, उसके बाद क्या होगा वो दादा यहां बता रहे हैं।
पहचानना।
बड़ा गहरा मतलब दादा ने उस उदाहरण का जो किया है हाल, आपको पढ़ करके मजा आएगा। सिर्फ एक पैराग्राफ पढ़ते हैं, फिर बाकी की चर्चा हम सवा ग्यारह पे करते हैं। पढ़िए।
जिस प्रकार औषधियों के भंडार औषधालय में सोता हुआ भी रोगी औषधियों के अपरिचय एवं असेवन के कारण आरोग्य लाभ प्राप्त नहीं कर पाता है, उसी प्रकार यह आत्मा भी अनंत सुख जैसे अनंत गुणों का धनी होकर भी अपरिचय एवं असेवन के कारण रंच मात्र सुख लाभ प्राप्त नहीं कर पा रहा है।
तो हम औषधियों के भंडार में रह रहे हैं। औषधियों का भंडार मतलब यहां औषध <laughs> बहुत बढ़िया, औषधियों का भंडार मतलब कितने पीछी कमंडल आज तक लिए हैं, आज तक कितने बार हमने समवसरण का संपर्क किया है। भरतराज जी आज पहली बार आप जिनवाणी सुनने आए हैं क्या? हम अनादिकाल से ये काम कर रहे हैं, आज पहली बार तो ये हुआ नहीं है। तो अनादिकाल से वो परिस्थिति हमें मिल रही है औषधियों के भंडार में ही। सम्यक सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्र, सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्र ये संसार अवस्था में होते हैं या मोक्ष अवस्था में होते हैं? अरे यही होते हैं भाई। तो उस अपेक्षा से आप विचार करो तो औषधियों के भंडार में तो हम रह ही रहे हैं, बशर्ते हम सही औषधि जाने और उसका प्रयोग करें। अब इसी उदाहरण को आगे आगे बढ़ाया जाएगा तो उसको देखते हैं। बोले mahaveer भगवान की। अनंत धर्मणस्तत्त्वम्।